दोस्तों आचार चारक के ने अपने नीती शास्त्र में जीवन के विभिन पहलियों के बारे में महत्पूर जानकारी दी है दोस्तों चाड़क की इन नीतियों पर चलकर आप जीवन में आने वाले बिन बुलाई समस्याओं से बस सकती हैं और एक सुखी एवं सम्मान जनक जीवन बेतीत कर सकती हैं दोस्तों आचार चालक किने नीती शास्तर में इस्त्रियों के बारे में भी महत पूंड बातें बताई ही, दोस्तों नीती शास्तर में कुछ ऐसी महिलाओं के बारे में बताया गया है, जिनसे किसी को भी हमेशा दूरी बनाकर रखना चाहिए अन्यता आप परेशानी में फ़स सकते ही और आपको अपमान का सामना करना पड़ सकता है तो आएए दोस्तों आज के इस वीडियों में जानती है कि वे कौन सी इस्तिरियां हैं जिनसे हमेशा दूरी बनाकर रखना चाहिए लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे एक बिंती है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें चलिए अब शुरू करते हैं आज का इंट्रेस्टिंग वीडियो दोस्तों नमबर एक दुष्ट सोभाव की इस्तिरियां चाड़क के जी के अनुसाद दुष्ट सोभाव वाली इस्तिरी से हमेशा दूर रहना चाहिए ऐसी इस्तिरी अपने स्वार्थ के लिए समय आने पर आपको अपमानित करने के साथ ही आहित करने से भी पीछे नहीं हटेगी दोस्तों ऐसी इस्तिरी आपका सर्बनाश कर सकती है इसलिए कभी भी ऐसी इस्तिरी के साथ नहीं रहना चाहिए अन्यता आपको शारीरी खानी के साथ मान सम्मान की हानी भी जहिलनी पड़ती है दोस्तों नमबर दो कू संसकारी इस्त्री शाड़क के जी के नुसार जो इस्त्री संसकारी ना हो उससे सजेब दूरी बना कर रखना चाहिए तन की सुन्दरता तो कुछ समय की होती है परंतु मन की सुन्दरता जीबन परियंत बनी रहती है इसलिए दोस्तों एदी कोई इस्त्री तन से सुन्दर नहीं है परंतु वाशुशील और संसकारी है तो ऐसी इस्त्री के साथ सम्मन रखने में बेल्ति सदेब अपने जीवन में मान सम्मान प्राप्ट करता है परंतकू संसकारी इस्त्री के साथ किसी भी प्रकार से संबंद रखने से आपको मानहानि का सामना करना पड़ता है दोस्तों नमबर तीन चरित्रहीन इस्त्री जो इस्तरी एक से अधिक पुरुसों से सम्मन्द रखती है या जिसे समाज में बैशिया माना जाता है दोस्तों ऐसी इस्तरी से हमेशा दूर रहने में ही भलाई है ऐसी इस्तरी के घर का भोजन करना मि पाप की सिरेड़ी में आता है दुमुर्पान और मदिरापान करने और बुरे कर्म में लिप्त इस्तरी से बहुत दूर रहना चाहिए ऐसी इस्तरी के कारण आपको समाजमी मान हानी का सामना करना पड़ता है इसके अलाबा आप बड़ी मुसीबन में फश सकते हैं इसलिए दोस्तों ऐसी इस्तरी को देखते ही वहां से हट जाना चाहिए अन्यता आपको कोट कचेरी के भी चकर काटने पड़ सकते हैं और दोस्तों लास्ट पॉइंट है स्वार्थी और लालची इस्तरी जो इस्तरी स्वार्थी हो और जिसके मन में लालच भरा हो उससे हमेशा दूर रहने में ही आपकी भलाई है ऐसी स्वार्थी अपने लालच और स्वार्थ के कारण आप से जुड़ती है और अपना मतलब पूरा होने के बाद आपको छोड़ कर चली जाती है दोस्तों एदी व्यक्त ऐसी महिला से संबन रखता है तो बाउसे पतन की ओर ले कर जाती है तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो हम आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपको पसंद जरूर आई होगी मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों